प्रणाम, मैं सार्था गरंजन, पपु यादव जी का उत्र, और मैं नहीं चाहता था कि हमारी मुलाकात ऐसे हो, पर जैसे पापा कहते हैं कि समय और प्रस्थिती के सामने किसी का बस नहीं चलता है, तो प्रणाम स्विकार करिये मेरा, और मैं कल जो हुआ, उसके बारे में बात करना चाह रहा हूँ, कल दो घटनाएं हुए, एक जो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए थी, और दूसरी के बारे में सोचके सुकून मिलता है, कल हम सबने मिलके, एक व्यक्ती के उपर अन्याय जो हुआ है, हम सबने मिलके ट्विटर पे, हमने उस ट्रेंड को नंबर वन कर दिया, और काफी घंटों तक रहा, मैंने भी ट्विट किया, घर पे, अपने अराम से सोफे में बैठके, उसे नंबर वन ट्रेंड की दोड़ पे लगे रहे हैं, सोचा, पर वो कल हुआ और कल चला गया है, और अब जब जेल जाने की बारी आई है, तो मेरे पिता अकेले हैं, कल नौ बज़े से लेके, कल आज सुभे तीन बज़े तक, वो सिरफ एक मुझरिम की तरह ठीट होए हैं, और मैं जानना जाता हूँ कि उनका जुर्म है क्या, हॉस्पिटल्स की जो हालत है बिहार में, उसकी सच्चाई दिखाना जुर्म है, या दवाईया नहीं है, तो जिनको जरूरत है उनको दवाईया पहचाना जुर्म है, लोगों को खाना देना जुर्म है या जो काला बजारी चल रही है, दवाईयों की, उसको पेश करना जुर्म है, सबसे बड़ा जुर्म में को ये लग रहा है कि एक नेता के घर पे जो च्छापा मार के उन्होंने, आप लोगों के लिए जो एंबिलेंसे यूज होनी थी, वो बस घर पे पड़ी हुई थी, और उन्हों बस ये चाह रहे थे कि वो सारी एंबिलेंस यूज हो आप लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि यही जुर्म उनका सबसे बड़ा रहा अपना परिवार छोड़के उन्होंने बिहार के हर एक परिवार के लिए काम करना सही समझा हर एक परिवार की एक भी पुकार अनसुनी ना जाए उनका बस यही मकसद है शुरुवात से मैं हर रोज बात करता था उनसे कल के पहले तक हर रोज और बस एक ही चीज़ पूछता था मैं उनसे कि क्या आपकी तब्याट ठीक है क्योंकि मैं भी घर पे बैटके अराम से आप लोगों की तरह बस देखता था कि उनकी वीडियो की कभी वो कोविड वार्ड में जा रहे हैं पेशेंट के बीच में जा रहे हैं मुर्दा घर जा रहे हैं या भीड के बीच में खाना दे रहे हैं या कोई माँ उनसे गले लगके अपने बेटी या बेटे के लिए रो रही है मुझे भी यही लगता था या तो कभी किसी मुर्दा के साइड में खड़े हैं मुर्दा घर जाके तो वो देखके मेरे को बस यही लगता था कि दूश्री बॉड़ी मेरे पिता की भी हो सकती है इस महमारी के कारण और हमेशा जब भी मैं उनसे पूछता था कि पापा मास्क पहन रहे हैं या या सैनिटाइज कर रहे हैं या कुछ ध्यान रख रहे हैं तो वो कहते थे कि मुझे कुछ नहीं हो सकता क्योंकि मेरे साथ पूरा बिहार है उनका स्ने है उनका उनकी दूआ है और वो आज अकेले बीरपुर में पूरी रात नहीं सुए हैं और अकेले हैं और जहां उन्हें रखा गया है वो बिल्डिंग किसी भी वक्त तूटने के दम पे है और जब ऐसा व्यक्ति इतना काम करके इतनी इतनी सच्चाई से काम करके अकेला पड़ जाए तो बुरा बुरा लगने वाली बात है कि उन्होंने हर एक घर के लिए अपना घर छोड़ा है अपने घर की जिम्मिदारियां छोड़ के आप सब के बीच रहने का संकल्ब लिया आप सब के लिए जीने के लिए संकल्ब लिया हमने कल बहुत बहुत साथ दियम का ट्विटर पे और किस पे नहीं पर सिर्फ ट्विटर ही चीज नहीं रह गई है सिर्फ नंबर वन ट्रेंड होना ही नहीं रह गया है जब ऐसा व्यक्ति अकेला पड़ जाए जो रात दिन सेवा करे लोगों की और लोगों के लिए ही जिये अपना सब कुछ छोड़ के अपना सब कुछ त्याब के हम लोग उने बोलते थे आ जाएए आप वापस आ जाएए ठीक नहीं है रिस्की है सही नहीं रहेगा मगर उनका एक ही कहना था हमेशा कि बिहार के लोगों की लोगों को मेरी ज़रूरत है और मैं बस वही कर रहा हूँ अपने बारे में अपनी अपनी जान के बारे में बिलकुल ना सोचते हुए वह बस आप लोगों के लिए काम रात दिन करते रहे हॉस्पिटल में छापा मारना हो तो पप्वी आदफ जाएंगे खाना देना हो तो पप्पू यादफ देंगे दवाई देना हो तो पप्पू यादफ देंगे बैट चाहिए ऑक्सिजन चाहिए एम्बिलेंस चाहिए तो पप्पू यादफ करेंगे अभी हमारे बीच पप्पू यादफ कौन बनेगा कहां से लाएंगे हम दूसरा हम उन्हें अकेला इस टाइम पे नहीं सोर सकते मैं बेटा हूँ इसलिए ये सारी बाते कर रहा हूं नहीं अगर मैं सिर्फ एक बेटे की तरह सोचता तो शायद मैं उसको जबर्दस्ती बहुत पहले घर बुला चुका होता पर मैं एक नागरिक की तरह सोच हूँ तो बहुत बुरा लग रहा है जो आदमी रात दिन एक करके सिर्फ दूसरों के लिए जिये और उसके साथ ऐसा अन्याय हो ये बिल्कुल मन्जूर नहीं है ना हम लोगों को मन्जूर करना चाहिए मैं पहली बार आया हूँ आप सब के सामने और ये बिल्कुल भी एक्सेप्ट करने वाली चीज नहीं है जो हुआ है मेरे पिता के साथ कल से हुए जा रहा है और अभी भी हो रहा है बाड का पानी हो बाड के पानी में चलना हो या इस मामारी के टाइम पर हॉस्पिटल जाना हो या भीड में जाना हो या मुर्दा घर जाना हो तो सिर्फ पपू यादव ही जाएगा और जेल जाना हो तो सिर्फ मेरे पिता पपू यादव ही जाएगे ऐसा क्यूं ऐसा मैं समझ नहीं रहा हूं ऐसा हो क्यूं रहा है ऐसा होता क्यूं है हमेशा एक आदमी जब दूसरों के लिए जिये जा रहा है 24 गंटे तो जब उसको जरूरत पड़ती है तो वो हमेशा अकेला कैसे पढ़ जाता है हमेशा हमेशा उसके आखों में आसू रहते हैं हर एक काम करने के बाद हम अकेले पड़ जाते हैं उसका पूरा परिवार अकेले पड़ जाता है हम क्यों अकेले रजाते हैं जब वो व्यक्ति रात दिन बस दूसरों के लिए जीता है तो दूसरे क्यों नहीं खड़े हो सकते उसके लिए क्यों नहीं आवाज निकाल सकते क्यों नहीं हम अगर एक पपू यादफ बिहार के लिए इतना कर सकता है तो सोचिए दो पपू यादफ या दस पपू यादफ या एक लाग पपू यादफ कितना करेंगे मैं कहुँना मेरे पिता का नाम सिर्फ एक नाम नहीं है वो एक व्यक्ति नहीं है वो एक जुनून है जो वो जुनून हर एक के अंदर रहता है मेरे अंदर भी है मेरी बहन के अंदर भी है मेरे भाई के अंदर भी है और आप सब के अंदर वो सारा जनून एक साथ अगर काम करे तो हमारा जो पहला पपु यादा है वो कभी अकेला नहीं पड़ेगा मैं दिल से खुश गुजार हूँ आप सब का कि हम सब ने कल बहुत बहुत प्यार दिया मेरे पिता को पर अभी रुकने की बारी नहीं है उनको अभी तक हरास किया जा रहा है जैसे कल रात से वो सोए नहीं है खाय नहीं है उनको दवाई खानी होती है उनको शुगर है उनका सवा मेने पहले उपरेशन हुआ है राइट पैर की नसिर उनकी वीक है तो खून सब्कूलेशन नहीं होता है उनके राइट पैर में अच्छे से और किस जुर्म में ये सजा उनको दिये जा रही है मैं ये पूछना चाहता हूँ और जिनकी वज़े से हो रहा है वो बहुत अच्छे से जानते हैं कौन कौन है और ये बिलकुल ना समझेंगी किसी को नहीं पता है कि किसकी वज़े से हो रहा है और क्यूं हो रहा है यहां कोई बच्चा नहीं है और कोई डरा हुआ नहीं है पप्पु यादव ना कभी किसी से डरा है ना कभी डरेगा जब यह जुलून हर एक के अंदर है और हर एक बंदा हर एक, हर एक मा, हर एक बेटी हर एक भाई जब उसके पीछे खड़ा रहेगा और उसको पूरा विश्वास है कि हर एक बिहार का व्यक्ति उनके साथ है वो कल साबित हुआ है मैं बस ये कह रहा हूँ कि वो सिर्फ कल पे ही सीमित नहीं होना चाहिए ये मुहीम चलती रहनी चाहिए यही मेरे पिता का सबसे बड़ा सबसे बड़ी जीत है उनको पद से कोई लेना देना नहीं है उनकी सबसे बड़ी जीत ही इसमें है कि उनके साथ सारे सच्चे लोग खड़े रहे पुरा बिहार खड़े रहे बिहार खुश रहे उनकी सबसे बड़ी जीत यही है तो जब हम सब में ये जुनून है तो हम सब मिलके इस मुहीम को इस भ्रष्टाचार के खिलाफ जो हमने मुहीम छेडी है जो ये भ्रष्टाचार मेरे पिता के खिलाफ हो रहा है जिस जुर्म में जो कोई नहीं बता सकता जो कोई बता ही नहीं सकता की जुर्म है क्या मैं चाहूँगा हम सब एक साथ मिलके इस भ्रष्टाचार के खिलाफ जो मुहीम मेरे पिता ने छेडी है लाखो की कदार में हमें एक सब मिलके इसके खिलाफ आवाज उठाएं और मेरे पिता को जो जीत हमेशा देखी है उन्होंने बिहार के लिए वो रास्ता वो राह वो पत पे हम सब को चलते रहना है इसी में उनकी सबसे बड़ी खुशी और सबसे बड़ी जीत है मैं मैं बहुत खुश नसीब महसूस करता हूँ कि मैं अभी यहां बैटके आपके सामने यह सब बोल पा रहा हूँ यह मेरे पिता का संघर्ष ही है जो इतना प्रेम उन्हें मिलता है और उनके नाम की वज़े से मैं यहां पे बैटा हूँ तो आप सब के बीच में मेरी आवाज जा पा रही है उनके संघर्ष को हम सब को मिलके उसकी आग को उठाके ही रखना है बुझने नहीं देना है प्रेचानल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना बिलकोल न भूले